अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने इफ़ condition use करना है Result Sheet के लिए। Pass if is equal to greater than, fail if less than equal to. If any of the condition are true, अगर कोई condition ट्रू है यानी Pass fail के लिए, तो फिर मैंने अटेंडेंस के लिए अलग एक condition रखा है ग्रेटर देन सेवेंटी परसेंट, और मिड टर्म एग्ज़ाम में ग्रेटर देन सिक्सटी परसेंट, फाइनल एग्ज़ाम में ग्रेटर देन फिफ्टी परसेंट। अगर ये condition ट्रू हो जाती है या तो fail हो जाता है या Pass। तो अभी हम यूज़ करते हैं if condition is equal to. इससे पहले हमने सम करना है इन तीनों को, यानी जो हमारा अटेंडेंस है, मिड टर्म है, फाइनल है। एक तरीका तो ये है, इसको पहले इसको जमा कर दें, इज़ इक्वल टू सम, इन सबको सेलेक्ट कर दें और ब्रैकेट क्लोज एंटर कर दें। अब इसको पेस्ट कर दें नीचे पूरे कॉलम पे, यानी जितने भी स्टूडेंट हैं सबके ऊपर पेस्ट किया। लेकिन इधर हमारे पास एरर आया, ऑलरेडी सेलेक्ट है, एरर को इग्नोर कर देते हैं। अब नेक्स्ट हम करते हैं If Statement का use, is equal to if bracket start. अब हमने सेलेक्ट करना है अपना condition जिस पे हमने condition use करनी है, यानी जी टेन। जी टेन हमारा पास टोटल वाला सेल कॉलम है, जिस सेल के ऊपर हमने फार्मूला यूज़ करना है, condition use करनी है, लॉजिकल टैग वैल्यू है वो जी टेन है। G ten greater than equal to इस तरह भी लिख सकते हैं, या इक्वल टू ग्रेटर देन ये भी ट्रू है, इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे condition देते हैं फिफ्टी, यानी लॉजिकल टेस्ट वैल्यू फिफ्टी परसेंट, कॉमा डबल कोट्स के अंदर Pass। अगर फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है तो Pass हो जाए, वरना डबल कोटेशन के अंदर हमने fail लिखना है और ब्रैकेट क्लोज करना है। हाँ, इधर हमने fail के लिए जो fail है यहाँ पे डबल कोटेशन स्टार्ट नहीं किए, ये भी लगाना है। अभी हमने आखिर में ब्रैकेट भी क्लोज करना है, एंटर करना है। तो हमें या Pass दिखाएगा या fail दिखाएगा, क्योंकि हमने जो condition दिया है थोड़ा सा कम है फिफ्टी, हम इसको थोड़ा बढ़ा देते हैं, टू फिफ्टी कर देते हैं। तो यहाँ पे ये fail हो गया, नीचे पेस्ट करते हैं, क्या होता है, ये तो सब ने अंडे दिए हैं। यहाँ पे condition मैंने थोड़ा सा मुश्किल रखा। अभी अगर condition को एडिट करना है, एफ टू प्रेस कर दे या डबल क्लिक के साथ फार्मूले को एडिट करना है। अभी टू फिफ्टी की जगह मैं सिर्फ टू हंड्रेड कर देता हूँ, अभी अप्लाई करते हैं पूरे कॉलम के ऊपर, सब स्टूडेंट के ऊपर। अभी तीन विकेट गिर गए, बाकी पास हो गए। तो सिर्फ ये मकसद था कि Result Sheet के अंदर इफ़ का इस्तेमाल कैसे होता है। और इसी तरह वैल्यू के ऊपर कितना डिपेंड करते हैं, मैं बग़ैर परसेंट का लगाता हूँ इस तरह is equal to if bracket start G ten, यानी हमारा टोटल वाला column greater than is equal to या is equal to greater than, आगे पीछे कोई मसला ही नहीं है। यहाँ पे condition देनी है, टू फोर्टी देता हूँ इस दफ़ा, कॉमा लगाना है या टू फोर्टी ज़्यादा हो रहा है टू हंड्रेड कर देता हूँ। इस दफ़ा मैंने परसेंट नहीं लगाना, मैंने ये दिखाना है दूसरे उसमें वैल्यू इफेक्ट में कि मैंने परसेंट नहीं लगाना तो हमारा रिज़ल्ट सही आ रहा है या नहीं। कॉमा डबल कोटेशन के अंदर पास, यानी हमें पास दिखाए, कोटेशन के अंदर जो भी वैल्यू आ जाता है वो दिखाने के लिए, और comma double quotation start and close bracket close. अभी टू हंड्रेड के साथ मैंने परसेंट नहीं लगाया और एंटर किया, दोबारा हमारा फार्मूला अप्लाई हो गया। उसी तरह इसमें तीन fail हो गए, बाकी पास हो गए। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक बनता है, और अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर नए वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you.